हेलो दोस्तों, मैं डॉक्टर मनोज कुमार सिंह स्वागत करता हूं Manoj IAS YouTube channel में। आज हम लोग चर्चा करेंगे बौद्ध धर्म पर। बौद्ध धर्म क्या है, बौद्ध धर्म के प्रतिपादक कौन थे और बौद्ध धर्म की कौन-कौन से संप्रदाय थे, किन-किन राजाओं ने इस पर अभी तक संरक्षण दिया था, इस सभी की चर्चा करेंगे। इसके बाद जब यह वीडियो आपको समाप्त हो जाएगा तो आपको बता दें अगली क्लास में हम इस पर एक प्रैक्टिस सेट ले आएंगे, बौद्ध धर्म पर एक प्रैक्टिस सेट ले आएंगे, क्योंकि बौद्ध धर्म से अच्छे खासे क्वेश्चन आते हैं। प्रारंभिक जीवन देखते हैं। महात्मा बुद्ध का प्रारंभिक जीवन। महात्मा बुद्ध का जन्म पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में कपिलवस्तु के समीप लुम्बिनी में हुआ था, जिसे आधुनिक समय में रुमिंदेई कहा जाता है। यही अशोक का शाक्य मुनि लेख है, जिसमें भूमि कर घटाने का जिक्र है। आपको बता दें, अशोक द्वारा सामान्यतया समस्त जगह पर कर भूमि कर लिया जाता था एक बटे छह भाग, एक बटे छह भाग लिया जाता था। लेकिन महात्मा बुद्ध का यहाँ पर जन्म लुम्बिनी में जन्म होने के कारण या तो यहाँ के कर को एक बटे छह भाग कर दिया था, आ, मतलब एक बटे आ, या तो मुक्त कर दिया था या तो एक बटे आठ ले रहा था, बढ़ा दिया, घटा करके एक बटे आठ कर दिया था। पिता शुद्धोधन, इनके पिता का नाम, महात्मा बुद्ध के पिता का नाम शुद्धोधन था। ये कपिल वस्तु के शाक्य गण के प्रधान थे। इनकी माता का नाम माया देवी था, जो कोलीय गणराज्य की कन्या थी। महात्मा बुद्ध की माँ कोली गणराज्य की कन्या थी। बचपन में इनका नाम था सिद्धार्थ। महात्मा बुद्ध के बचपन का नाम सिद्धार्थ था। इनका पालन पोषण इनकी बी माता अर्थात सौतेली माँ प्रजापति गौतमी द्वारा किया गया। जन्म के समय कालदेव और कौंडिन्य ने भविष्यवाणी की थी कि यह बड़ा होकर या तो बहुत बड़ा सन्यासी बनेगा या कोई चक्रवर्ती सम्राट बनेगा। इसके बारे में, महात्मा बुद्ध के बारे में बचपन से ही जब इनका नामकरण हो रहा था तो इनके भविष्य को देखकर ज्योतिषियों ने बताया, या तो महात्मा बुद्ध बहुत बड़े राजा बनेंगे या बहुत बड़े सन्यासी बनेंगे। इससे घबरा कर इनके पिताजी इन्हें हमेशा समस्त सुखों से परिपूर्ण रखते थे। इन्हें किसी प्रकार के दुख का आभास नहीं होता था। इनकी पत्नी जो है शाक्य कुल की कन्या थी और इसका नाम था यशोधरा। इन्हें बिंबा, गोपा, भद्रकच्छ कहा जाता है। इनके पुत्र का नाम था राहुल। महात्मा बुद्ध के बारे में संक्षिप्त में समझ लीजिए। महात्मा बुद्ध का जन्म पाँच ईसा पूर्व में लुम्बिनी में हुआ था। इनके पिता का नाम शुद्धाधन, माता का नाम जो है महामाया देवी था और इनके पालन पोषण इनकी सौतेली माँ महा प्रजापति गौतमी ने किया। इनकी पत्नी का नाम यशोधरा था, पुत्र का नाम राहुल था। सामान्य राजकुमार का जीवन जीते हुए बुद्ध के जीवन में भोग एवं इसकी निःसटता के बीच एक एकीपन था, जिस पर राजकुमार का जीवन दृश्य का प्रभाव माना जाता है। बुद्ध व्यक्ति, बुद्ध वृद्ध व्यक्ति, बीमार व्यक्ति, मृत व्यक्ति और निर्द्वंद संन्यासी। महात्मा बुद्ध ने वृद्ध व्यक्ति को देखा, बीमार व्यक्ति को देखा, फिर मृत व्यक्ति को देखा और निर्द्वंद संन्यासी को देखा। गृहस्थ त्याग महाभिनिष्क्रमण। उनतीस वर्ष की आयु में घोड़ा, इनके घोड़े का नाम कत्थक नामक घोड़े, चन्न नामक सारथी के साथ महात्मा बुद्ध ने, गौतम बुद्ध ने विभिन्न सन्यासियों से शिक्षा ग्रहण की। सर्वप्रथम वैशाली के पास अलावार कलाम के आश्रम में तपस्या किया, जो सांख्य दर्शन के आचार्य थे। इनमें इन्होंने उपनिषद की शिक्षा ग्रहण की। अलार कलाम से इन्होंने उपनिषद की शिक्षा ग्रहण की। राजगृह के पास रुद्रक रामपुत्र के पास गए, वहां इन्होंने योग की शिक्षा ली, किंतु वहां वे सं, भी संतुष्ट नहीं हुए। उर्बेला गया में पांच ब्राह्मणों के साथ पहुंचे तथा निरंजना नदी के किनारे, इसी को फाल्गु नदी कहा जाता, नदी के किनारे पीपल वृक्ष के नीचे कठोर तपस्या आरंभ कर दी। छह वर्ष की तपस्या, कठोर तपस्या से असंतुष्ट गौतम बुद्ध कुछ नर्तकियों का गीत सुना मध्यम मार्ग की ओर प्रेरित हुए। सुजाता के हाथ से खीर खाई, जिसके कारण इनके पांच ब्राह्मण साथी साथ छोड़कर सारनाथ चले गए। पैंतीस वर्ष की आयु में वैशाख पूर्णिमा के दिन।
उनचास दिनों की साधना के बाद उन्हें ज्ञान की प्राप्ति हुई। इस अवधि में असुर कामदेव मार ने तपस्या में व्यवधान भी डाला। ज्ञान प्राप्त के बाद वे बुद्ध प्रकाशमान जागृत कहलाए, यानी उन्हें दुख के कारणों का पता लग गया। ऐसा बौद्ध धर्म में ऐसा माना जाता है कि महात्मा बुद्ध को दुख के कारणों का पता चल गया था। बुद्ध का, बुद्ध के ना, बुद्ध के अन्य नाम थे तथागत। महात्मा बुद्ध का अन्य नाम था तथागत कहा जाता है, जो सत्य को प्राप्त करे उन्हें तथागत कहा गया। शाक्य मुनि शाक्यों का गुरु शाक्य मुनि कहा गया कहा गया है। माना जाता है कि सबसे पहले तपस्व और मल्ल नामक दो बंजारों को उपदेश देकर अपना अनुयायी बनाया था। निर्वाण का शाब्दिक अर्थ होता है बाती का बुझ जाना। अगर बात करें बौद्ध धर्म में, बौद्ध धर्म में निर्माण का शाब्दिक अर्थ होता है बाती का बुझ जाना, यानी कामना का अंत हो जाना। कामना का अंत हो जाना ही निर्माण है। निर्वाण प्राप्त करने के बाद वे ऋषि पत्तन, सारनाथ का प्राचीन नाम था ऋषि पत्तन गए, जहां पांच ब्राह्मण सन्यासियों कौंडिन्य, आंज, असज, वप और भद्दीय को पहला उपदेश दिया। यह घटना धर्म चक्र प्रवर्तन कहलाती है। बाद में अशोक ने उस स्थान पर एक प्रस्तर स्तंभ और स्तूप का निर्माण करवाया था। सारनाथ से ही अशोक के ललाट में बने हुए सिंह को भारत का राष्ट्रीय प्रतीक माना गया है। धर्म प्रचार सारनाथ से वाराणसी गए। यहाँ यश नाम के सृष्टि को शिष्य बनाया। यहाँ से बुद्ध पुनः सारनाथ आए। यहीं ज्ञान प्राप्त के बाद का प्रथम वर्षा काल बिताया। सारनाथ से उर्बेला
जाते समय भद्र सहित तीस धनी युवकों को अपना शिष्य बनाया। इसके बाद राजगृह गए, जहां बिंबिसार ने वेणुवन दान दिया तथा सारिपुत्र, मौदगल्यायन, उमाली, अभय आदि शिष्य बन गए।
राजगृह में ही रहते हुए कपिलवस्तु की यात्रा महात्मा बुद्ध ने किया, जहां अपने परिवार को दीक्षित किया तथा शाक्य के नवनिर्मित संस्था, संस्था, संस्थागार का भी उद्घाटन किया था। कपिलवस्तु से राजगृह जाते समय महात्मा बुद्ध ने अनुप्रिय नामक स्थान पर विश्राम किया। अभिपाय शाक्य राजा भाद्रिक, अनिरुद्ध, उपाल, देवदत्त, बुद्ध का चचेरा भाई, जिसने उन पर तीन बार हमला भी किया था, आनंद को साथ ले बुद्ध से मिला तथा महात्मा बुद्ध बुद्ध धर्म में दीक्षित हुआ। जयशंकर मिश्रा ने इस बात का उल्लेख किया है अपनी पुस्तक में। राजगृह के बाद वैशाली गए, जहां लिच्छवियों द्वारा महावन में कुटास कुटास कुटाग्रशाला निर्मित करवाया। यही पहली बार आनंद के कहने पर महिलाओं को, यहीं पर आनंद के कहने पर महिलाओं को पहली बार प्रजापति दूसरी महिला आम्रपाली संघ में प्रवेश करती की अनुमति मिल गई तथा उनके वैशाली धर्म प्रचार के पांचवें वर्ष स्थापना वैशाली में राजा मुकुंद मधुवर्षों 250 हिंदू सभ्यता में भिक्षुणी बना दिया गया। वैशाली से वे मग्गों की राजधानी सुमसुमार गिरी गए, बोधि कुमार को शिष्य बनाया। महात्मा बुद्ध ने वैशाली से मग्गों की राजधानी सुषमागिरी गए और वहीं पर बोधि कुमार को अपना शिष्य बनाया। इसके बाद महात्मा बुद्ध कौशाम्बी गए। महात्मा बुद्ध कौशाम्बी गए और वे मथुरा के समीप बेरंजना गए। इसके बाद राजगृह गए। राजगृह श्रावस्ती का व्यापारी सुदात, जिसका नाम था अनाथ पिंडक, इनका शिष्य बन गया। इसने राजकुमार जेत को से 18 करोड़ स्वर्ण मुद्राओं में जेतवन विहार खरीद कर महात्मा बुद्ध को समर्पित किया। इनके अंकन, इसका अंकन जो है भरहुत में किया गया है। महात्मा बुद्ध को प्रद्योत द्वारा भी निमंत्रण मिला, परंतु वृद्धावस्था के कारण स्वयं नहीं जा सके। अतः महाकच्चायन को उपदेश देने के लिए भेज दिया। कहा जाता है महात्मा बुद्ध ने कंपा के कंज जंगल की भी यात्रा की थी। सबसे अधिक 21 वर्ष वर्षावास बुद्ध ने श्रावस्ती में किया। आपको बता दें, प्रश्न पूछता है कि महात्मा बुद्ध ने सबसे ज्यादा वर्षा किस स्थान पर बिताई थी, तो आप जान लीजिए कहां पर, श्रावस्ती में किया था। प्रसेनजीत ने परिवार, प्रसेनजीत ने परिवार सहित महात्मा बुद्ध की शिष्यता ग्रहण की थी। एक व्यापारी की पुत्री विशाखा ने उनकी शिष्यता ग्रहण की थी तथा पूर्वा राम नामक विहार बनवाया था। श्रावस्ती में ही अंगुलीमाल नामक डाकू को महात्मा बुद्ध ने अपना शिष्य बनाया। ज्ञान वर्ष के 20 वर्ष बाद यह घटना हुई थी। महात्मा बुद्ध के ज्ञान प्राप्ति के 20 वर्ष बाद यह घटना हुई थी। कौशाम्बी का शासक उदयन बौद्ध भिक्षु पिंडोल भारद्वाज के प्रभाव में बौद्ध धर्म बौद्ध हो गया तथा उसने घोषिताराम बिहार भिक्षु संघ को दान में दिया था। महात्मा मल्ल की राजधानी पावा में छुंद नामक लुहार की आम्रपाली वाटिका में ठहरे, जहां पर सूकर मद्दव खाने से अमातिसार हो गया। वहां से वे कुशीनगर पहुंचे, जहां चार सौ तिरासी ईसापूर्व में 80 वर्ष की आयु में महात्मा बुद्ध ने शरीर का त्याग कर दिया। यह घटना महापरिनिर्वाण कहलाई। यह घटना महा बौद्ध धर्म में महापरिनिर्वाण कही जाती है। मृत्यु के से पूर्व इन्होंने कहा, सभी सांधातिक वस्तुओं का विनाश होता है, परिश्रम के साथ चेष्टा करो। महात्मा बुद्ध ने अंतिम समय पर यही उपदेश दिया था, सभी सांधातिक वस्तुओं का विनाश होता है और परिश्रम के साथ मनुष्य को चेष्टा करनी चाहिए। बुद्ध ने अंतिम वर्षा काल में बुद्ध ने अंतिम वर्षा काल में वैशाली में बिताया। बुद्ध ने अंतिम वर्षा काल वैशाली में बिताया। मल्लों द्वारा उनका अंत्येष्टि संस्कार किया गया। उनके शरीर धातु के आठ भाग विभिन्न राजाओं को दिए गए, जिस पर स्तूपों का निर्माण किया गया। ये राजा हैं, ये राजा हैं अवशेष का बंटवारा जो किया गया था, दोष नामक वाह्य ने किया। हमने भी चीता साभ्य स्तूप बुक सामली मौज का बटेर पंडित बिना राजकुश कुशीनगर में अतल प्लस में बंटवारा के बाद पहुंचे। अतः चिता भस्म का ही स्तूप बनवाया। स्तूप निर्माण कक्षाओं का उल्लेख महापरिनिर्वाण सूत्र में दस स्तूप बनाए गए हैं। पावा तथा कुशीमल के मल्लों ने इसमें भाग लिया, रामाग्र के कोली ने भाग लिया, कपिल वस्तु के शाक्यों ने, पिपली वन के मोरी ने, वैशाली के लिच्छवी ने, बेठत द्वीप के ब्राह्मणों ने, अलकल्प के बुली ने, मगध के राजा अजातशत्रु ने, इन समस्त लोगों ने एक एक बौद्ध स्तूपों का निर्माण करवाया था। महात्मा बुद्ध के प्रमुख शिष्य कौन कौन से थे आपको बता दें। महात्मा बुद्ध के प्रमुख शिष्य सारिपुत्र, सारिपुत्र के बारे में बताया जाता था ये ब्राह्मण आ, ब्राह्मण था, राजगृह का निवासी था। बुद्ध के जीवन काल में इनके पास धम्म की गहनतम अंतर्दृष्टि थी। मोगलायन यह राजगृह का निवासी था। बुद्ध के जीवन काल में महानतम दैवी शक्तियों के पुंज के रूप में इनको जाना गया है। आनंद बुद्धि के निजी परिचारक, बुद्ध के निजी परिचारक थे, चचेरे भाई थे। सुत पिटक का संकलनकर्ता भी आनंद को माना जाता है। उपाली ये नाई था, राहुल के गुरु विनय पिटक के संकलनकर्ता माना गया है। महाकश्यप ब्राह्मण थे और ये प्रथम बौद्ध संगीत के अध्यक्ष भी थे। महाकश्यप प्रथम बौद्ध संगीत के अध्यक्ष थे। यह बुद्ध की मृत्यु के बाद तुरंत चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में हुआ था। अनिरुद्ध व्यापारी का पुत्र था। यह सम्यक स्मृति के ज्ञाता माने जाते हैं। अनाथ पिंडक श्रावस्ती का सृष्टि था, जिन्हें जेत कुमार से क्रय करके बुद्ध को दान में दिया था। आजीवक वैद्य था ये ये सालवती का पुत्र था। बिंबिसार ने प्रद्योत को पांडुरोग ठीक करने के लिए इसको भेजा था। प्रसेनजीत जानते हैं कौशल के राजा थे। इन्हीं के कहने पर महात्मा बुद्ध ने अंगुलीमाल को बौद्ध धर्म में दीक्षित किया था। बिंबिसार मगध का हर्यकवंशी राजा था। प्रथम बौद्ध संगीत इसी के समय में हुई थी। आ, बिंदुसार आ, ये जो है बिंबिसार के मृत्यु के बाद इसी के शासनकाल में हुई थी। अजातशत्रु जो है चचेरा भाई था, पहले विरोधी आ, ये जो है अजातशत्रु के समय में ही इसका वो हुआ था। और जो है ये जो है बिंबिसार जो है अजातशत्रु के समय में मगध का हर्यकवंशी राजा था और इसी के शासनकाल में जो है प्रथम बौद्ध संगत का आयोजन हुआ था। बुद्ध की प्रमुख शाखाएं, बुद्ध की प्रमुख शिष्याएं कौन कौन सी थी? महात्मा बुद्ध की प्रमुख शिष्याओं की बात करते हैं। महात्मा बुद्ध की प्रमुख शिष्याएं प्रजापति गौतमी, शुद्धोधन की पत्नी और बुद्ध की मौसी थी। ये कौन थी? बुद्ध की मौसी थी, अर्थात या सौतेली माँ कह सकते हो। यशोधरा महात्मा बुद्ध की पत्नी, इनके अन्य नाम बिंबा, गोपा, भद भदकच्छा मिलते हैं। मल्लिका यह कौशल नरेश प्रसेनजित की पत्नी थी। नंदा प्रजापति गौतमी की पुत्री थी। विशाखा अंग के सृष्टि की पुत्री और ये जो है पुब्बारम बिहार का निर्माण करवाया। क्षेमा बिंबिसार की पत्नी, आम्रपाली वैशाली की गणिका थी। बौद्ध दर्शन, इनका मूल चार आर्य सत्य हैं। इनका मूल चार आर्य सत्य हैं। दुखांतवाद, बौद्ध दर्शन की बात करें, महात्मा बुद्ध के दर्शन की बात करें तो इनका मूल जो है चार आर्य सत्य हैं। दुखांतवाद, यह संसार दुखों से भरा है। महात्मा बुद्ध कहते हैं यह संसार दुखों से भरा है, जिसको पाली भाषा में कहा गया सब्बम दुखम दुख, जैसे जन्म, जरा, मरण, अप्रिय मिलन, प्रिय वियोग, दरिद्रता, बाधि, रोग आदि। दुख समुदाय और या बुद्धिवाद कहा गया है। दुख का मूल कारण अविद्या, अज्ञान तथा तृणा, तृष्णा, आसक्ति या राग है। यह कर्म फल उत्पन्न करने वाले अज्ञा अज्ञान रूपी चक्र अर्थात प्रतीत्य समुत्पाद होता है। प्रत्यय समुत्पाद मध्यम मार्ग का प्रचारक है। यह वस्तुओं की परिवर्तनशीलता को मानता है तथा सापेक्ष कारणवाद को ही को स्थापित करता है। प्रतीत्य समुत्पाद में बारह चक्र हैं। बौद्ध दर्शन का समस्त परवर्ती सिद्धांत प्रत्यय समुत्पाद पर निर्भर है। इस सिद्धांत से कर्मवाद की स्थापना होती है। आप बात करते हैं वर्तमान से संबद्ध से लेकर अंत तक। इसे कहा गया है अविद्या अविद्या के बाद संस्कार होता है, संस्कार के बाद विज्ञान विज्ञान के बाद नाम रूप नाम रूप के साथ दर्शन, और इसके बाद स्पर्श स्पर्श के बाद वेदना वेदना के बाद तृष्णा तृष्णा के बाद उपादान उपादान के बाद भव भव के बाद जात जात के बाद जरा जरा के बाद अविद्या। पुनः यह चक्र चलता रहता। आपको बता दें, अविद्या के बाद आदमी संस्कार करता है और संस्कार से ही प्राप्त करता, अतीत से संबंध होते हैं। अविद्या अतीत से संबंध होती है, फिर वह संस्कार करता है, फिर वह विज्ञान की तरफ़ बढ़ता है और विज्ञान फिर नाम रूप और फिर खष्टतयन स्पर्श, फिर वेदना स्पर्श मतलब किसी को छूते हैं, फिर जब उसे बिछड़ाव होगा तो आपको वेदना होगी, और वेदना के बाद तृष्णा तृष्णा के बाद उपादान उपादान के बाद भव भव के बाद जात जात के बाद जरा मरण। जरा और जात को भविष्य से संबंध रखा गया है। भव उपादान, तृष्णा, वेदना, स्पर्श, घटायतन और नाम रूप विज्ञान को वर्तमान से संबंध रखा गया है। दुख निरोध दुख निरोध या आशावाद, अविद्या या तृष्णा तीसरा आसक्ति का त्याग दुख को दूर करने के रास्ते को सुगम करता है। दुख निरोध गामिनी प्रतिपदा प्रतिपदा प्रतिक्रियावाद यह अष्टांगिक मार्ग द्वारा प्रस्तुत किया जाता है, जिन्हें तीन स्कंदों, सील, समाधि तथा प्रज्ञा में बांटा गया है। सील तथा समाधि से प्रज्ञा की प्राप्ति होती है। सम्यक दृष्टि, सम्यक संकल्प, सम्यक वाक, इसी को कहा गया प्रज्ञा स्कंद। प्रज्ञा स्कंद में क्या क्या शामिल होते हैं? सम्यक दृष्टि, बौद्ध धर्म की प्रज्ञा स्कंद में शामिल होते हैं सम्यक दृष्टि, सम्यक संकल्प और सम्यक वाक। और सील स्कंद में शामिल किए गए हैं, सील स्कंद में शामिल किए गए हैं सम्यक कर्मान, सम्यक आजीवन। और समाधि स्कंद में शामिल किए गए हैं सम्यक व्यायाम, सम्यक स्मृति और सम्यक समाधि। बौद्ध मत के प्रमुख दार्शनिक सिद्धांत हैं प्रतीत समुत्पाद, इसके होने से यह उत्पन्न होता है। अनात्मवाद, आत्मा नहीं है। क्षणिकवाद, शरीर क्षणभंगुर है तथा रूप, संज्ञा, वेदना, विज्ञान, संस्कार से बना है।
कर्मवाद, कर्मफल शेष रहने पर पुनर्जन्म होता है। अनिश्वरवाद ईश्वर की सत्ता अस्वीकार है। बुद्ध जाति बुद्ध जाति व्यवस्था के विरोधी नहीं थे। वे जन्म के आधार पर किसी भेदभाव को स्वीकार नहीं करते हैं। उनके अनुसार भेद गुण, बुद्धि तथा कर्म के आधार पर ही होना चाहिए। संघ का द्वारा, संघ द्वारा सभी जातियों के लिए, संघ का द्वार सभी जातियों के लिए खुले थे। बौद्ध धर्म तीन, बौद्ध धर्म की तीन विशेषताएं हैं, अनित्या, दुख और भाव शून्यता। बौद्ध दर्शन में यह सृष्टि बुद्ध चक्र और शून्य चक्र में विभाजित है। चार बुद्धों ने उपदेश दिया है, कुक्कु, कुक्कुचंद या कनक मुनि, कश्यप, शाक्य मुनि और ध्वनि बृहद मैत्रेय। आने वाला बुद्ध को मैत्रेय कहा जाता है या घोड़े पर सवार होकर आने वाले बुद्ध, आने वाला बुद्ध कहा गया है किसको? मैत्रेय को। और मैत्रेय जो है घोड़े पर सवार होकर आएंगे। महायान बौद्ध धर्म में, महायान बौद्ध में बुद्ध को एक आध्यात्मिक शक्ति की पार्थिव अभिव्यक्ति माना गया है, जिनके तीन शरीर हैं। धर्म काया, इन्हें आदि बुद्ध को शून्य तथागत गर्भ बोधित्व सत्य भी कहा जाता है। वस्तुतः यह निर्माण की सत्ता है। वस्तुतः क्या है? निर्माण की सत्ता है। संभोग काया, यह क्या है? इसका वास स्वर्ग में होता है, जिसे सुखावत कहा जाता है। इसके अभिभावक अमिताभ या अमितायुष कहलाते हैं। निर्माण काया क्या है? ऐतिहासिक बुद्ध की काया है। बुद्ध धर्म में त्रिरत्न माना गया। बौद्ध धर्म के तीन रत्न कौन कौन से हैं? लोअर पीसीएस में एक बार पूछा था। बुद्ध, धम्म और संघ, ये सभी क्या हैं? बौद्ध धर्म के त्रिरत्न हैं। बुद्ध ने बुद्ध ने ज्ञान की अपेक्षा सीले को महत्व बताया, सील को महत्वपूर्ण बताया है। वे संसार त्याग के पक्ष में नहीं थे, परंतु सांसारिक सुखों सुखों को निर्माण प्राप्ति में बाधक समझते थे। महात्मा बुद्ध धर्म के अनुयायी दो वर्ग थे, उपासक तथा भिक्षुक। महात्मा बुद्ध अर्थात बौद्ध धर्म के अनुयायियों का दो वर्ग था, एक था उपासक, दूसरा था भिक्षुक। उपासक पंचशील का, जबकि भिक्षु दस शील का। आपका उपासक पांच शीलों का, जबकि भिक्षु दस शीलों का क्या होता था, पालन करते थे।
साधारण मनुष्य के लिए उपासक धर्म का उपदेश दिया जाता था, जिसका विवरण दीर्घ निकाय में सिंगालोवाद सूत्र में दिया गया है। बुद्ध घोष ने इसे गीह विनय की संज्ञा दी है। पंचशील हत्या, चोरी, व्यभिचार, असत्य, मादक द्रव्यों से दूर रहना, इसको पंचशील कहा गया है। महीने में चार दिन उपवास मनाया जाता था, अमावस्या, पूर्णिमा और दो चतुर्थ दिवस। सबसे पवित्र दिन है वैशाख पूर्णिमा। इसी दिन महात्मा बुद्ध का जन्म, निर्माण, ज्ञान प्राप्ति तथा महापरिनिर्वाण हुआ था। महात्मा बुद्ध वैशाख पूर्णिमा के दिन जन्म लेते हैं, वैशाख पूर्णिमा के दिन ही मरते हैं और वैशाख पूर्णिमा के दिन ही उन्हें महापरिनिर्वाण की प्राप्ति होती है। शंकराचार्य पर बौद्ध धर्म के तर्क के प्रभाव के कारण ही उन्हें प्रच्छन्न बौद्ध कहा जाता है। शंकराचार्य जो थे, शंकराचार्य पर बौद्ध धर्म का के तर्क का बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ा था, इसीलिए शंकर को जो है प्रच्छन्न बौद्ध भी कहा जाता है। प्रच्छन्न माने होता है छिपे हुए बौद्ध कहा जाता। बौद्ध संगतियां, महात्मा चार बौद्ध संगतियों संगतियां हुई हैं चार। तो बात बता दें कि चार जो बौद्ध संगतियां हुई हैं ये कौन कौन सी थी। प्रथम बौद्ध संगति चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में राजगृह में हुई थी, जिसके संरक्षक करता थे अजात शत्रु और इसके अध्यक्ष थे महाकश्यप और इसमें विनय पिटक, उपाल और सुत पिटक और जिसका संकलन करता जो है आनंद को माना जाता है। विनय पिटक का उपाली और सुत पिटक का आनंद को इसका संकलन करता माना जाता है। द्वितीय जो है तीन सौ तिरासी ईसा पूर्व में अर्थात मृत्यु के ठीक सौ साल बाद वैशाली में हुआ था, जिसका संरक्षण करता राजा था कालाशोक। इसी को काकवर्ण भी कहा गया। क्या कहा गया है? काक वर्ण कहा गया, मतलब कौवे की तरह काला कहा गया है। सबक मीर ने, साबक मीर ने इसकी अध्यक्षता की थी। बौद्ध धर्म, बौद्ध संघ का विभाजन इसमें हुआ था, स्थविर और थेरवाद, पश्चिमी महाकाचायन तथा महासंघिक पूर्वी महाकश्यप में बट गया था। तृतीय परिनिर्माण के 236 वर्ष बाद हुआ था पाटलिपुत्र में। कहाँ हुआ था? पाटलिपुत्र में हुआ था, जिसको संरक्षण करता अशोक था। मोगालीपुत्तिस इसका अध्यक्ष था। अभिधम्म पिटक का संकलन करता संघ भेद रोकने के लिए कठोर नियमों का निर्माण करता है कुंडल वन में। अश्वघोष उपाध्यक्ष था। महाभिशास्त्र नामक इसमें चतुर्थ बौद्ध संगत कुंडलवन कश्मीर में हुई और कनिष्क, वसुमित्र।
और इसमें अश्वघोष इसका अध्यक्ष था। महाभिनिष्क्रमण नामक शास्त्र की टीका लिखी। बौद्ध धर्म का विभाजन हीनयान तथा महायान में हो जाता है। अगर आपसे प्रश्न पूछता है हीनयान महायान में बौद्ध धर्म का विभाजन किस संगत में हुई, तो आप बता दें चतुर्थ संगत में हुई। आपको बता दें तीन ये संगतियां, प्रथम द्वितीय तृतीय जो है, ये तीनों संगतियां जो है बिहार में हुई थी। कहाँ हुई थी? बिहार में हुई थी। और बाकी ये लास्ट वाला कहाँ हुई थी? कश्मीर में हुई थी। और दूसरी विशेषता, ये सभी ईसा पूर्व में हुई थी और ये जो है हुई थी ईस्वी में। ये डिफरेंट है। द्वितीय बौद्ध संगति सौ वर्ष बाद हुई, इसीलिए इसे सप्तशतिका के नाम से जाना जाता है। आपको बता दें द्वितीय बौद्ध संगत को सप्तशतिका कहते हैं। तृतीय बौद्ध संगत के समय भारत के बाहर बौद्ध धर्म के प्रचार की शुरुआत हो जाती है। द्वितीय और तृतीय बौद्ध संगत में के समय भारत के बाहर बौद्ध धर्म के प्रचार की संकल्पना जागृत होती है। इसका प्रमुख राजा था अशोक। इसका जो है अशोक ने इसकी शुरुआत करता है। कौन करता है? सम्राट अशोक करता है। कनिष्क महायान बौद्ध धर्म का संरक्षक था। बौद्ध संघ, बौद्ध संघ कौन कौन थे? ऋषि पतन सारनाथ में अपने प्रथम पांच ब्राह्मण शिष्यों के साथ बुद्ध ने सारनाथ की संघ बुद्ध के सामाजिक संकल्पना का व्यवहारिक रूप प्रस्तुत किया। यह लोकतांत्रिक मूल्यों के साथ विकसित हुआ और इसे मानवीय सामंतवाद पर बल देने वाला कहा गया है। संघ में प्रवेश के लिए माता-पिता की अनुमति आवश्यक थी। पंद्रह वर्ष से कम आयु वाले अस्वस्थ रोगी, विकलांग, चोरों, अपराधियों, दासों, राजा के सेवकों, सैनिकों, कर्जदारों को संघ में प्रवेश नहीं दिया जाता था। पंद्रह वर्ष की अवस्था न्यूनतम में श्रामणेर श्रमणक के रूप में संघ में प्रवेश दिया जाता था। गृहस्थ जीवन का त्याग प्रव्रज्या कहलाया था। इन्हें दस नियमों शिक्षाप्रद का पालन करना होता था। योग्यता होने पर पांच वर्ष बाद या बीस वर्ष की आयु के बाद उन्हें उपसंपदा के माध्यम से भिक्षु का दर्जा दिया जाता था। संघ का अध्यक्ष चयनित होता था। बौद्ध धर्म में संघ का अध्यक्ष हमेशा चयनित होता था। उसे संघ के सदस्यों के मतानुसार कार्य हो, करना होता था एवं अत्यंत महत्वपूर्ण फैसले अध्यक्ष एक परिषद के साथ मिलकर करता था। संघ में कोई भी कार्य संपादित करवाने के लिए प्रस्ताव नित्य प्रवृत्ति पेश किया जाता था। सारी बातें मतदान पर निश्चित होती थी। प्रस्ताव पाठ को अनुसावन कहते थे। मतदान सालिका सलाका के आधार पर प्रस्ताव बहुमत से स्वीकार किया जाता था। भूम किस्म किया जाता था। किसी भी प्रस्ताव पर मतभेद को अधिकरण कहा जाता था। मतदान कुल्लहक, गुप्त तथा विवतक प्रत्यक्ष दोनों प्रकार से होता था। मतदान अप्रत्यक्ष तथा प्रत्यक्ष दोनों प्रकार से होता था, लेकिन संघ में इस तरह कार्य करने के लिए गणपूर्ति के लिए 20 सदस्यों की उपस्थिति आवश्यक होती थी। अगर संघ में कोई कार्य किया जाता था और संघ में इस कार्य को करने के लिए कम से कम कम से कम 20 सदस्यों की उपस्थिति आवश्यक थी। संघ की कार्यवाही से संबंधित अधिकारी जो होते तो कौन-कौन से थे? आसन प्रज्ञापक, सभा में बैठने की व्यवस्था करने वाला, भंडागारिक, खाद्य सामग्री संग्रहित करने वाला, कपीय कारक, विभिन्न वस्तुओं का क्रय करने वाला, चीवर पत्तिगाहक, वस्त्र का संग्रह करने वाला, आराम आरामामिक पुस्तक शयन व्यवस्था करने वाला, नवकम्मिक या जो है भवन आवास आदि के निर्माण की देखरेख करने वाला, स्त्रियों का संघ से स्त्रियों का संघ अलग होता था और उनके श्रेष्ठ वरिष्ठ होने पर भी पुरुष भिक्षुओं की वंदना करनी होती थी। आपको बता दें, स्त्रियों को बौद्ध धर्म में कम महत्वपूर्ण माना गया है। यही कारण है कि बौद्ध धर्म में कोई भी
विद्वान अगर बौद्ध धर्म का अनुयायी होता था, चाहे वह कम बुद्धिमान हो और स्त्री बहुत ही बुद्धिमान हो, फिर भी वह स्त्री इनकी पूजा करती थी, अर्थात इनके सामने हमेशा नतमस्तक रहती थी। विशेष अवसर विशेष अवसर होने पर होने वाली धर्म वार्ता
को उपो उपोसथ या वत्स की समाप्ति होने वाली अपराध स्वीकृति को पित्तमुख पवारण कहते थे। भिक्षुओं को वर्षाकाल में एक जगह स्थिर रहना पड़ता था, जिसे वस्तु कहा जाता था। बुद्ध ने किसी को भी अपना उत्तराधिकारी घोषित नहीं किया था। आपको बता दें, महात्मा बुद्ध ने कभी भी किसी व्यक्ति को अपना उत्तराधिकारी घोषित नहीं किया था। प्रसिद्ध बौद्ध दार्शनिक कौन-कौन से थे, उनकी चर्चा करते हैं।
प्रसिद्ध बौद्ध दार्शनिक कौन कौन से थे उनकी चर्चा करते हैं बौद्ध धर्म के लिए। अश्वघोष कवि, नाटककार, संगीतकार, विद्वान तथा तर्कशास्त्री था। यह बुद्ध चरित्र का लेखक था। बुद्ध के जीवन काल पर आधारित महाकाव्य है जिसे बुद्ध चरित्र कहा गया है। इसके अतिरिक्त और अश्वघोष की पुस्तकें हैं सौंदरानंद, सारिपुत्र प्रकरण, यह प्रथम नाटक है की रचना की थी। वीणा बजाते हुए धर्म का प्रचार किया था। आपको बता दें अश्वघोष ऐसा व्यक्ति था जो बौद्ध धर्म का प्रचार वीणा बजाते हुए किया था। नागार्जुन, नागार्जुन को भारत का आइंस्टीन कहा जाता है। यह शून्यवाद, शून्यवाद के नाम से प्रसिद्ध माध्यमिक धारा को, को की प्रेरणा, प्रेरणा को की आ, का प्रणेता माना जाता है। प्रथम सदी ईस्वी में चीनी, चीन जाकर बौद्ध कृतियों का चीनी भाषा में अनुवाद किया। असंग सुबंध वसुबंधु दोनों भाई थे, पंजाब के भिक्षु संघ से थे, मूलतः सर्वास्तिवाद संप्रदाय से संबंधित थे। योगाचार धारा के प्रणेता मैत्रेयनाथ असंग के गुरु थे। वसुबंधु ने अभिधम्म कोश तथा त्रि त्रिसिंका इसका ह्वेनसांग ने चीनी भाषा में अनुवाद किया की रचना की थी। वसुबंधु ने चौथी ईस्वी में नेपाल की यात्रा की थी। चीन जाने वाले प्रथम बौद्ध भिक्षुक कश्यप मातंग पैंसठ ईस्वी में सर्वप्रथम बौहद चीनी में आबाद जमाधि हहासा में की। जांकर अतिश व कमलशील भी तिब्बत गए थे। तिब्बत में बौद्धक बौद्ध धर्म का बौद्ध धर्म का प्रवेश चौथी शताब्दी के आरंभ में शांत छित व पद असंभत तिब्बत सर्वास्तिवादियों का केंद्र बन गया। बुद्ध घोष बुद्ध घोष पांचवी शताब्दी के महान पाली विद्वान था। ये आगमों के सबसे बड़े टीकाकार माने जाते हैं। इनकी रचना विशुद्धिमग्ग को त्रिपिटक की कुंजी माना जाता है। वह सुत्त निपात पर टीका इसने लिखी। सम्मोहन विनोदिनी विभंग पर टीका लिखी। अट्टकथा का सिंहली में मागधी से अनुवाद किया। अट्ट कथा त्रिपिटक का भाष्य है। बुद्धिदत्त बुद्धिदत्त कौन था आप जान लीजिए। बुद्धिदत्त बुद्धिदत्त विनय।
विनिश्चय रूपा रूपारुभिंग, मधुर विलासिनी, जिना लंहार तथा अभिधम्मावतार के रचयिता थे। बुद्धिपाली व भावा भाव विवेक पांचवी सदी में शून्यवाद के भाष्यकार थे। दिगनाग पांचवी सदी के महान बुद्धिजीवी तर्कशास्त्र के प्रवर्तक थे। मध्यकालीन न्याय के जनक के रूप में ये प्रसिद्ध हैं। चंद्रकीर्ति, स्थिरमति और कनिष्ठ धम्मपाल सुबंधु के शिष्य थे। आर्यदेव, शांतिदेव, संत रक्षित कमलशील शून्य के विद्वान थे। धर्म कीर्ति सातवीं शताब्दी में एक महान बौद्ध न्यायिक थे। ये सूक्ष्म दार्शनिक चिंतन तथा भाषा वैज्ञानिक थे। इन्होंने ज्ञान मीमांसात्मक चिंतन से संबंधित वज सूची की रचना की। डॉक्टर स्ट्रेचवास्की ने धर्म कीर्ति को भारत का कांट कहा है। आपको बता दें, धर्मकीर्ति को भारत का कांट कहा जाता है। अष्ट महास्थानक लुम्बिनी बोधगया, ये जो है प्रमुख स्थल बौद्ध धर्म से संबंधित हैं। अष्ट महास्थान कौन कौन से थे? बौद्ध धर्म में आठ प्रमुख धर्म, बौद्ध धर्म के स्थान माने गए हैं। लुम्बिनी, बोधगया, सारनाथ, कुशीनगर, श्रावस्ती, संकासी, राजगृह, वैशाली, इन आठों स्थलों को अष्ट महास्थान कहा जाता है बौद्ध धर्म में। बुद्ध ने धर्म प्रचार के दौरान सबसे ज़्यादा समय श्रावस्ती में बिताया। वे गणसंघों की एकता एवं लिच्छवियों के राज्य न्याय व्यवस्था के प्रशंसक थे। बुद्ध धर्म से संबंधित कुछ अन्य स्थल थे। अमरावती, नागार्जुनकोंडा आंध्र प्रदेश में है, जूनागढ़ बल्लभी गुजरात में है, सांची भरहुत मध्य प्रदेश में है, कन्नौज कास कौशाम्बी मथुरा उत्तर प्रदेश में है, जगदल सोमपुरी पश्चिमी बंगाल में है, अजंता एलोरा महाराष्ट्र में है, धौलगिरी उड़ीसा में, नालंदा बिहार में है। पश्चिमी भारत के अधिकांश स्थल शैल निर्मित गुफाओं के रूप में हैं। आपको बता दें, बौद्ध धर्म से संबंधित पश्चिमी भारत में अधिकांश स्थल शैल निर्मित गुफाओं के रूप में हैं। महाराष्ट्र के जुन्नर में बौद्ध विहार का विशालतम समूह 130 गुफाओं का मिला है। बुद्ध से संबंधित प्रतीक चिन्ह कौन कौन हैं? उनके जीवन से जुड़े चार प्रमुख पशु हैं। हाथी बुद्ध के गर्भ में जाने का प्रतीक होता है, सांड उनके यौवन का प्रतीक होता है, घोड़ा गृहत्याग का और शेर समृद्धि का प्रतीक होता है। हीनयान के लिए बुद्ध शिक्षक थे, देवता नहीं थे। आपको बता दें, बौद्ध धर्म के समय में जो विचार किया गया, हीनयानियों ने महात्मा बुद्ध को शिक्षक के रूप में पूजा है, देवता नहीं माना है। हीनयान में उनका प्रतिनिधित्व निम्नलिखित प्रतीकों के माध्यम से किया जाता था। बोध वृक्ष बोध वृक्ष नीचे में, बोध वृक्ष और नीचे में ब्रजासन ज्ञान प्राप्ति का प्रतीक है। माला चढ़ाया हुआ चक्र धर्म धर्म चक्र प्रवर्तन का चक्रम जो है पदयात्रा का प्रतीक है। स्तूप मृत्यु के प्रतीक माने गए हैं किसमें? हीनयान में। बौद्ध साहित्य की अब चर्चा करते हैं। बौद्धों में मुख्य साहित्य कौन से, बौद्ध धर्म के मुख्य साहित्य कौन कौन से हैं? अधिकांश साहित्य पाली भाषा में लिखे गए, बाद में साहित्य को संस्कृत भाषा में अनुवादित किया गया है। इनमें लिपिबद्ध होने वाले कौन कौन से लिपिबद्ध किया गया है? बौद्ध साहित्य में त्रिपिटक का सर्वाधिक महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण है। त्रिपिटक का बौद्ध धर्म में सबसे अधिक महत्व है। जो त्रिपिटक है उनकी संख्या है, उनका नाम है सुत्त पिटक। ये उपदेशों का संग्रह माना गया है। विनय पिटक संघ के नियमों के लिए है। अभिधम्म पिटक दर्शन के लिए है। आपको बता दें, बौद्ध धर्म में जो तीन पिटक हैं, सुत्त पिटक को उपदेश माना गया है और विनय पिटक को संघ के नियम बनाया गया है, अभिधम्म पिटक को दर्शन माना गया है। सुत्त पिटक इनमें, इसमें बुद्ध के उपदेश हैं, यह सर्वाधिक विस्तृत एवं प्रमुख है। इसका विभाजन पांच निकायों में हुआ है। दीर्घ निकाय, सुत्त पिटक का विभाजन जो है तीन निकायों में हुआ, पांच निकायों में हुआ है, जिसमें दीर्घ निकाय बुद्ध के शिक्षा और संवादों का संकलन है। इसमें चौंतीस लंबे उपदेश हैं। महापरिनिर्वाण सूत्र इसी में से है। मध्यम निकाय, इसमें 125 छोटे छोटे उपदेश हैं। संयुक्त निकाय यह संक्षिप्त घोषणा है। अंगुत्तर निकाय, इसमें 200 से ज्यादा संक्षिप्त कथनों का संग्रह है। इसे एकोत्तरागम भी कहते हैं। अंगुत्तर निकाय, इसमें 2000 से ज्यादा संक्षिप्त कथनों का संग्रह है। खुद्दक निकाय, इसमें बौद्ध दर्शन से संबंधित 15 ग्रंथों का संकलन है। इसे धम्मपद, सुत्त निपात, थेरी गाथा, थेर गाथा, जातक कथा शामिल हैं। बौद्ध धर्म में धम्मपद की तुलना गीतों से की जाती है। चीनी त्रिपिटकों में इसके अनुवाद मिलते हैं। जातक कथा में बुद्ध के पूर्व जन्म की घटनाओं का वर्णन किया गया है। विनय पिटक, विनय पिटक।
इसमें बौद्ध, इसमें संघ से संबंधित नियम है। इसके चार भाग हैं। सुत्त विभंग, इसमें अनुशासन के सूत्र हैं, इसके दो भाग हैं। महाभिवंसक, भिमुखी विभंसक, खुद्दक, इसके दो भाग हैं, महावग और चुल्लवग। पतिमुख अनुशासन के नियम है, परिवार पाठ। अभिधम्म पिटक, इसमें बुद्ध की शिक्षा का दार्शनिक विवेचन है एवं आध्यात्मिक विचारों को समाविष्ट किया गया है। इस पिटक से संबंधित ग्रंथ हैं जो प्रश्नोत्तर शैली में लिखे गए हैं। इनमें मोगली पुत्तिस रचित कथा वस्तु सबसे महत्वपूर्ण है। त्रिपिटक के बाद सर्वाधिक महत्वपूर्ण ग्रंथ है मिलिंद पण्हो। मिलिंद पण्हो इसमें ग्रीक राजा मेनांडर एवं बौद्ध भिक्षु नागसेन के बीच में प्रश्नोत्तर शैली में लिखे गए विचारों का संकलन है। इसमें इसका संकलन किया गया है। दीपवंश, महावंश क्रमशः चौथी पांचवी सदी ईस्वी में रचित श्रीलंका के बौद्ध महाकाव्य है। चुल्लवंश नौवीं शता उन्नीसवीं शताब्दी की रचना है। आगमों का सबसे बड़ा टीकाकार, आगमों का सबसे बड़ा टीकाकार बुद्ध घोष है। इसने विशुद्ध मग्ग विशुद्धि मग्ग की रचना की है, जो बौद्ध सिद्धांतों पर आधारित प्रामाणिक दार्शनिक ग्रंथ है। महावस्तु लोकोत्तरवादियों का विनय पिटक से संबंधित ग्रंथ है। लोकोत्तरवादी शैली की संगीत संगीत में अलग होने पर यह लिखा गया है। वाली महासंगिकों की एक शाखा है। महायान के साहित्य कौन कौन से हैं? महायान साहित्यों की बात करें तो महायान संप्रदाय के साहित्य अधिकांश, अधिकांशतः पाली में लिखे गए हैं। वैपुल्य सूत्र महायानियों का धर्म ग्रंथ है। इसके कुछ महत्वपूर्ण ग्रंथ हैं। अष्ट सहसिका, प्रज्ञान परमिता और सदधर्म पुंडरिक, ललित विस्तार, लंकावतार, सुवर्ण प्रभास, गौण व्यूह, तथागत गुण ज्ञान, समाधिराज, दस भूमिस्वर। वैपुल्य सूत्र में सबसे महत्वपूर्ण सधर्म पुंडरीक है। इसमें महायान संप्रदाय के उल्लेखनीय विशेषताओं का वर्णन है। आरंभिक पुस्तक इसकी है ललित विस्तार है, जो बुद्ध की प्राचीनतम जीवनी है। इसमें विभिन्न प्रकार के लिपियों का वर्णन है।
एडविन ओनाल्ड ने इसे the light of Asia, Mahatma Buddha को द लाइट ऑफ एशिया कहा नाम से अनुवादित किया है। महायान ललित विस्तार को ही एडविन ओनाल्ड ने द लाइट ऑफ एशिया नाम से क्या किया है? अनुवादित किया है। महायान संप्रदाय का सबसे महत्वपूर्ण दार्शनिक पुस्तक प्रज्ञा परमिता है। पारमिता का अर्थ उन गुणों की प्राप्ति है जो बुद्धत्व प्राप्ति के लिए आवश्यक है। महायान साहित्य में दंत कथाओं का भी भंडार है। इन कथाओं को अवदान कहते हैं। कुछ प्रमुख अवदान हैं अवदान शतक, दिव्यावदान, अवदान कल्पलता क्षेमेंद्र द्वारा रचित है। सुखावती सुखावत व्यूह, इसमें अमिताभ एवं उनके स्वर्ग का वर्णन है। वज्र छेदिका आत्म आत्मज्ञान संबंधी लेख है। कर्ण कर्ण व्यूह अवलोकितेश्वर की महानता का वर्णन है। कुछ महान बौद्ध विद्वानों की रचनाएं हैं। नागार्जुन की रचना है सहस्त्र प्रज्ञा परमिता, सुबंधु की है अभिधम्म कोश, आर्यदेव की है चतुस्सदक और चंद्रगोधिन की है बौद्ध व्याकरण। बौद्ध धर्म को राजकीय संरक्षण और प्रदान किया गया है। बिंबिसार, अजातशत्रु, प्रसेनजित, प्रद्योत आदि ने संरक्षण दिया। आगे चलकर अशोक ने इसके प्रचार के लिए विदेशों में प्रचारक भी भेजे। बौद्ध धर्म के प्रमुख प्रचार प्रचारक और वो किन क्षेत्रों में गए थे उनको भी देख लेते हैं। आपको बता दें मज, मज्झंतिक जो है कश्मीर और गंधार गया था। सोन व उत्तर गए थे स्वर्णभूमि, महारक्षित गया था यवनराज, महादेव गए थे मैसूर, महिला मंडल था ये। म, और मध्यम जो है हिमालय और संरक्षित जो रक्षित जो गया था बनवासी, महाधर्मरक्षित गया था महाराष्ट्र, महेंद्र और संघमित्रा गए थे श्रीलंका। बाद के काल में हिंद यूनानी कुषाणों ने बौद्ध धर्म को अपनाया। मेनांडर कनिष्क इसके प्रमुख संरक्षक थे। बौद्ध विद्वान अश्वघोष, वसुमित्र पार्श्व कनिष्क सम, के समकालीन थे। इसी समय प्रचारक चीन इसी समय प्रचार चीन में हुआ। कश्यप, मातंग और धर्मरत्न श्वेत अश्व पर चढ़कर चीन की राजधानी।
चड़ंगान गए थे। बाद के काल में कमलशील भी तिब्बत होते हुए चीन गए थे। चीनी यात्री फाह्यान फो फो क्योंकि वेनसांग सी यू की सुंगयून इत्सिंग बौद्ध धर्म से प्रभावित होकर भारत आए थे। वेनसांग के अनुसार हर्ष महायान संप्रदाय का संरक्षक थे। इसी के समय बौद्ध धर्म तंत्रवाद का विकास हुआ था। धर्मपाल ने विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना की, जबकि देवपाल नालंदा विश्वविद्यालय का संरक्षक था। बारहवीं सदी में तुर्कों, तुर्की आक्रमण के साथ बौद्ध धर्म का अंत हो गया। तुर्कों ने नालंदा, विक्रमशिला, उदंतपुरी को लूटा और उसे नष्ट कर दिया। बौद्ध धर्म का विदेशों में प्रचार। हीनयान हीनयान श्रीलंका, बर्मा, श्याम, कंबोडिया और लाओस में फैला। महायान मध्य एशिया व चीन में फैला। वज्रयान चीन व जापान में फैला। राजकुमार ने जापान में बौद्ध धर्म प्रचार के लिए अशोक जैसे कार्य किए। बौद्ध धर्म के प्रमुख पंथ कौन कौन से थे? अशोक के समय में बौद्ध, अशोक के समय में बौद्ध धर्म के संरक्षक बने। प्रारंभ में बौद्ध धर्म के दो प्रमुख पंथ थे। महासंघिक पंथ एक संघ था जिसका नाम था महासंघिक। प्रत्येक व्यक्ति में वृद्धत्व वृद्धित्व प्राप्त की स्वाभाविक शक्ति है। इसका प्रधान केंद्र मगध में था। बाद में महासंघिकों ने ही हीनयान के उदय का मार्ग प्रशस्त किया। स्थिरवादी, परंपरावादी सबको बुद्धत्व प्राप्त नहीं हो सकता। इसका मुख्य पीठ कश्मीर में था। इसके दो प्रमुख भेद हैं, हैमवंत और सर्वास्तिवाद। इसमें बाद में नौ प्रभेद हो गए थे। द्वितीय संगत के बाद स्थविरवादी को ही महासंघिक या हीनयान कहा, कहा जाने लगा। हीनयान या श्रावणयान बुद्ध की मूल शिक्षा में विश्वास रखने वाले हीनयान कहलाए। मूर्ति पूजक पूजन में अविश्वास प्रतीक चिन्हों की मूर्ति की पूजा जो श्रावक वर्तमान जीवन में ही निर्वाण प्राप्त कर ले वे अनागमवादी कहलाए। इसकी प्रमुख शाखा थी सर्वस्तिवाद, सौत्रांतिक और सामित्य। बाद में भारत में इनकी इसकी लोकप्रियता समाप्त हो गई, पर श्रीलंका, बर्मा, कंबोडिया, लाओस तथा लाइसलैंड में यह विकसित हुआ। सर्वास्तिवाद वसुबंधु ने इस दर्शन की अभिव्यंजना की। कनिष्क के काल में इसका सर्वाधिक स्थान हुआ। प्राचीन बौद्ध सूत्रों पर विभाषा टीका लिखा गया, जिस कारण यह वैभाषिक नयन के नाम से ज्ञात ख्यात हुआ। इसका साहित्य प्रथम शताब्दी ईसा पूर्व में श्रीलंका के वत्तगामिनी के काल में लिखा गया था। सिंगली प्रकृति में, प्राकृतिक में जिसे पांचवी शताब्दी में बुद्धघोष ने पाली में अनुदित किया। पाली का तीन पिटक सर्वास्तिवादियों का ही साहित्य है। वैभाषिक सर्वास्तिवाद से वैभाषिक उपजा जिसका प्रमुख केंद्र कश्मीर था। इसके दो प्रधान भेद हैं, कश्मीर वैभाषिक, पाश्चात्य वैभाषिक, गंधार केंद्रस्थल। इस पंथ के अनुसार प्रत्येक वस्तुओं का निर्माण परमाणुओं से जुड़ा है, अतः वस्तु का अस्तित्व है जिसका ज्ञान प्रत्यक्ष प्राप्ति अक्ष से संभव है, इसलिए इसे बाह्य प्रत्यक्षवाद भी कहा जाता है। इसके आचार्य हैं वसुमित्र, बुद्धदेव और धर्म त्रात और घोषक। सौत्रांतिक इसका मुख्य आधार वैभाषिक के प्रति, प्रतिकूल सूत्र है, अतः इसे सौतांत्रिक कहा गया। चित्त एवं बाह्य जगत की सत्ता विद्यमान पर करते हैं, परंतु किंतु इसका प्रत्यक्ष ज्ञान संभव नहीं हो सकता। इसका ज्ञान हम अपने ही मन में बने प्रतिबिंब के आधार पर करते हैं। बाह्य वसत्व का प्रतिबिंब मन में बन, बनता, इसी से बाह्य सत्ता का बोध होता है। इसी के प्रमुख आचार्य कुमारल और श्रीलाम और यशा मित्र हैं। समित्य हीनयान की सबसे आगे की धारा है, जो बौद्ध धर्म के अनात्मवाद को अस्वीकार करते हुए मानता है कि आत्मा है और इसी का पुनर्जन्म होता है। इसकी उत्पत्ति हीनयान की बात करें, हीनयान क्या है? इसकी उत्पत्ति ग्रीक आदि आक्रमण, ईसा, ईसाई प्रभाव, ब्राह्मण संशोधनवाद, विस्तारवाद की अपेक्षा दार्शनिक आधार की आवश्यकता के मद्देनजर हुई। महासंघिकों के भावांतर परिवर्तनों के बाद इसका उदय हुआ। इसके बोधिसत्व यान भी कहा जाता है। इसका अर्थ बृहतयान अर्थात अधिकाधिक प्राणियों के निर्वाण सुख की प्राप्ति का महापथ गृहस्थों के लिए भी संभव है। कालांतर में पूजा पाठ भी करने लगे। मूर्ति पूजा महायानियों ने ही शुरू किया। इससे सुखावती स्वर्ग की परिकल्पना भी उभर कर आई। इसे अभिभावक अमिताभ भी कहते हैं। और महायान बौद्ध धर्म की शाखाएँ माध्यमिक या शून्यवाद थी। इसका प्रतिपादक नागार्जुन को माना जाता है। इसकी पुस्तक थी माध्यमिक कारिका। नागार्जुन की पुस्तक का नाम क्या था? माध्यमिक कारिका। इसमें बुद्ध ने निर्माण को वर्णनातीत बताया। के आधार पर स्पष्ट किया गया है कि प्रत्येक वस्तु किसी अन्य वस्तुओं से बना है, यानी परंपरा परस्पर निर्भर है। शून्य एक परम सत्ता है जो वर्णनातीत है। इसी आधार को लेकर शंकर का दर्शन आगे बढ़ा, अतः इन्हें प्रच्छन्न बौद्ध भी कहा जाता है। नागार्जुन ने समाधि के माध्यम से प्रज्ञा प्राप्ति को संभव बताया है, जिसके बाद निर्माण की प्राप्ति हो सकती है। इस दर्शन का आइंस्टीन, नागार्जुन को भारत का आइंस्टीन कहा गया है। यह सापेक्षतावाद का पुरोगामी भी माना जाता है और यही दर्शन आइंस्टीन के सापेक्षवाद सिद्धांत का भी प्रतिपादन का आधार बना। इसके अन्य विद्वान हैं चंद्रकीर्ति, आर्यदेव, संत शांतरक्षित और शांतिदेव और बुद्धिपालित। योगाचार्य विज्ञानवाद तीसरी शताब्दी में तीसरी शताब्दी में स्थापित किया गया। शून्यवाद के ही समान यह भी बाह्य वस्तुओं की सत्ता को अस्वीकार करता है, किंतु चित्त की सत्ता को मानता है और चित्त को ही विज्ञान मानता है, जिसमें बाह्य सत्ता के अस्तित्व की प्राप्ति प्रतीति मात्र है। ये चित्त की आलय विज्ञान मानते, चित्त आलय, चित्त की आलय विज्ञान मानते हैं। चित्त की प्रवृत्ति ही पुनर्जन्म का कारण है और योग एवं आचार्य के माध्यम से चित्त की निवृत्ति संभव है। इसीलिए इस दर्शन को योगाचार्य भी कहा जाता है। बोधिसत्व महायान शाखा में बोधिसत्व की अवधारणा उभरी। अवलोकितेश्वर अवलोकी
अवलोकित अपने नीचे देखता हुआ इसे भी कहा जाता है। सर्वप्रथम बोधिसत्व की कल्पना की गई।
अवलोकितेश्वर अवलोकितेश्वर का मतलब होता है नीचे देखता हुआ कहा गया है। मंजुश्री विवेक के उन्नायक, एक हाथ में तलवार जिसे गलतियों का नाश करते हुए दूसरे
हाथ से एक पुस्तक जिसमें दस परिमिताएं हैं। वज्रपाणि, वज्रपाणि जो बुद्ध का वज्रपाणि, देखिए मैं बता दूं, मंजुश्री बुद्ध का जो रूप है, यह एक हाथ में तलवार लिया होगा, दूसरे हाथ में पुस्तक लिया होगा, जिस पुस्तक के माध्यम से यह जो है अन्य कारणों को नष्ट करता नजर आएगा। और वज्रपाणि पाप और दुष्टों का विनाश करने वाला, इसे वज्रपाणि बुद्ध कहा गया है। और क्षति गर्भ शुद्ध स्थान के अभिभावक एवं कारागृह का नियंत्रण कहा, नियंता कहा गया है। सामंत भद्र एवं भैषज्य राज विशेषता विहीन बोधिसत्व हैं। दस परिमिताएं बौद्ध धर्म की कौन कौन सी हैं? दान, शील, वीर्य, शांति, ध्यान, प्रज्ञा, उपकौशल, पर, परमिधान, बल, ज्ञान। ये दस परिमिताएं हैं। वज्रयान बौद्ध, इसके तहत प्रज्ञा परमिता बुद्ध एवं बोधिसत्व को इनकी कल्पित पत्नियों के साथ संयुक्त कर दिया गया है और इनकी पत्नियां जिनकी जिनकी उनकी शक्ति बन गई हैं, अतः उन्हें प्रसन्न करने के लिए उन देवियों की पूजा आरंभ हुई। वामाचार, योनाचार आदि के माध्यम से विभिन्न क्रिया विधि द्वारा विचित्रित क्रियाएं आराध्य को प्रसन्न करने की चेष्टा होने लगी। आठवीं सदी के लगभग यह बंगाल में लोकप्रिय रहा, जिसे बंगाल के पाल शासकों का संरक्षण भी मिला। वज्रयान पांचवीं से छठी शताब्दी ईसा पूर्व बौद्ध धर्म का वज्रयान यह जो है पांचवीं से छठी शताब्दी ईस्वी में स्रोत संघर्ष एडरिक संयुक्त मूल्य क्या है? गृह जन्माय सहजादान सहजदान प्रवर्तक राहुल भद्र वाद में राष्ट्रवाद नाम से प्रसिद्ध हुए। इसका केंद्र भी बंगाल में रहा। काल चक्रमण दसवीं शताब्दी में इसमें वज्र यानी क्रिया का विशेष महत्व है। इसके तहत बोधिसत्व का वरदान पाने के लिए जादुई शक्ति प्राप्त करने पर बल दिया जाने लगा। इसकी प्रधान देवी तारा बुद्ध की पत्नी थी। इसके अलावा कुछ मामूली महत्व की देवियां भी थी, जिनके नाम पर कबीलाई प्रभाव झलकता है, जैसे योगिनी, डाकिनी, पिचासिनी आदि। प्रमुख देवता हेरुक शिव के समान, यमार यम, साम्य चंभव कुबेर के समान। इनका मंत्र था ओम माड़ी पद्म हुमे। इनकी पुस्तक थी मंजुश्री मूलकल्प एवं गृह समाज। असंगत को गृह समाज का रचयिता बताया गया है। वज्रयान का एक समुदाय है। दसवीं शताब्दी ईसा पूर्व में काल चक्रायन के नाम से उभरा, उभर कर सामने आया। काल चक्र तंत्र एवं विमल प्रभा टीका इसके आधार ग्रंथ माने गए हैं। मान्यता है कि मंजुश्री प्रवर्तक, मंजुश्री का प्रवर्तक है तथा कालचक्र परम देवता है। बंगाल में ही सहजयान संप्रदाय विकसित हुआ। आठवीं शताब्दी में प्रवर्तक राहुलवाद जो सरहवाद कहलाए। अब आप देखते हैं कि हीनयान महायान में मुख्य रूप से अंतर क्या है। हीनयान या दुखवादी, हीनयान यह दुखवादी दर्शन है जो मानता है कि तृष्णा जो विभ्रमित आत्मभाव से उपजी इच्छा है को त्याग कर धर्म चक्र प्रवर्तन सूत्र के अनुसार आहार प्राप्ति कर सकते हैं और इसके बाद निर्माण की प्राप्ति हो जाती है। इससे व्यक्तिगत स्तर पर जन्म मरण के बंधन से मुक्ति मिल जाती है। अपनी योग्यता संचरण संभव नहीं है। मोक्ष ये यह एक उदारवाद सेवा भाव संपन्न दृष्टिकोण है को लेकर आगे बढ़ा, जो यह मानता है कि स्वयं को मोक्ष प्रदान करना अपर्याप्त है, सभी को मोक्ष मिल सकता है। अतः इस आधार पर उन्होंने बोधिसत्व की जो निर्माण के बाद भी अन्य लोगों को बोधिसत्व उपलब्ध उपलब्ध कराने के लिए कार्य करते हैं, सभी जीव मानव मात्र नहीं है। सर्वास्तिवाद मानते हैं कि 25 बुद्ध हुए हैं और इनके प्रत्येक बुद्ध जो बिना मार्गदर्शन के ही सत्य की प्राप्त कर लिए, लेकिन कोई शिक्षा प्रसार नहीं की। पुनः बुद्ध की भी महापरिनिर्वाण के बाद कोई भूमिका नहीं निभाते हैं। उन्होंने फिर देखिए महायान कहता है, इन्होंने इन्हों, इन्होंने इनकी मान्यता है कि विकसित, इन्होंने मान्यता विकसित की कि अपना विशिष्ट ज्ञान दूसरों को प्रदान किया जा सकता है, जबकि हीनयानी सिर्फ मार्गदर्शक तक अपनी भूमिका सीमित मानते हैं। यानी कि महायान सामूहिकता व हीनयान इकाई में विश्वास करते हैं। हीनयान बुद्ध को भी हीनयान बुद्ध को भी एक शिक्षक के रूप में देखते हैं एवं उनके प्रतीक संबद्ध स्थल को ही महत्व देते हैं। हीनयानी बुद्ध को देखता देवता।
देवता मानते हैं और उनकी पूजा मूर्ति बनाकर करने लगते हैं। इनकी हीनयानियों की भाषा पाली थी और इनकी संस्कृत, महायान की भाषा संस्कृत थी। बहु ऐतिहासिक थे और ये बोधिसत्व बुद्ध को पाक मानते हैं। जैन धर्म और बौद्ध धर्म में तुलना। अब देखते हैं जैन धर्म और बौद्ध धर्म दोनों एक दूसरे के किस तरह से परिपूरक हैं। जैन धर्म एवं बौद्ध धर्म में तुलना, समानता देखते हैं। बौद्ध धर्म और जैन धर्म में क्या-क्या समानताएं हैं। दोनों ही के संस्थापक क्षत्रिय कुल के थे। आपको बता दें जैन धर्म बौद्ध धर्म दोनों के ही संस्थापक जो है क्षत्रिय कुल के थे। किसके थे? क्षत्रिय कुल के थे। और दोनों विकासवादी ब्राह्मणवादी भ्रष्टाचार के विरुद्ध थे। कर्म के नियम को ही प्राणियों से ऊपर माना है। ब्रह्मवादी संस्कार वेद यज्ञ ईश्वर अस्तित्ववाद को नहीं माना है। सामान्य भाषा में उपदेश दिया है। जाति प्रथा तथा स्त्री पुरुष में असमानता की निंदा की है। दोनों ने उपदेशों को शिक्षा से प्रेरणा ली है। असमानता देखा जाए, जैनियों ने साधारण जन को अपनी व्यवस्था में मुख्य स्थान दिया, जबकि बौद्ध संघ प्रणाली पर निर्भर रहे। बुद्ध के बौद्ध के निर्माण का अर्थ था दुख एवं जीवन मरण के चक्र से मुक्ति, जबकि जैनियों के निर्माण का तात्पर्य शरीर मुक्ति था। बुद्धों ने के विपरीत आत्मदमन का समर्थन करते हैं। आप बता दें, इनका जैनियों का मानना यह था कि आत्मदमन ही संसार का सबसे बड़ा सुख है। संसार का सबसे बड़ा यह क्या है? सुख है। बिना इसके कुछ कार्य हो नहीं सकते हैं। अब बौद्ध धर्म की देन देखते हैं। बौद्ध धर्म ने विश्व को क्या दिया है? अहिंसा का सिद्धांत बौद्ध धर्म ने दिया। चक्रवर्ती राज्य की संकल्पना बौद्ध धर्म ने दिया। सामाजिक समानता की संकल्पना, स्त्रियों को धार्मिक मठों में प्रवेश, विभिन्न देशों में भारतीय संस्कृति का प्रसार यह बौद्ध धर्म की देन है। दासों के प्रति मानवीय व्यवहार का दृष्टिकोण, व्यवसायिकों, व्यवसायिक विकास में योगदान और मूर्ति पूजा भी कहाँ से मिली है? बौद्ध धर्म से मिली है। अब अगला जो आपका धर्म है वह क्या है? जैन धर्म है, जिसके बारे में चर्चा हम अगली क्लास में करेंगे। दोस्तों, आपसे विनम्र निवेदन है कि आप Manoj IAS YouTube channel के साथ जुड़ें, इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और हमारे साथ हमेशा बने रहें और कमेंट दे करके अपने विचारों को बताएं और निश्चित रूप से आपको अच्छे से अच्छे ज्ञान हम देने का प्रयत्न करेंगे। जय हिंद।